नमस्कार बच्चों, स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel World Awareness पे। उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं कुछ बेहतरीन से एमसीक्यूज पॉलिटी से संबंधित और ऐसे कुछ क्वेश्चन जो कि एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। आइए बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ में। स्टार्टिंग में आपसे पूछा है पहले ही क्वेश्चन में, काफी इंपॉर्टेंट रहेगा ये, भारत के महान्यायवादी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है पूछा आपसे। अब ऑप्शन आपके सामने है, वह भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है, उसे भारत के समस्त न्यायालयों में सरकार का पक्ष प्रस्तुत करने का अधिकार होता है, वह संसद में अथवा संसद के किसी भी बैठक में भाग ले सकता है, या फिर ऑप्शन नंबर डी आपके सामने है, उसे संसद की कार्यवाही में भाग लेते समय मतदान का अधिकार होता है, अर्थात वोटिंग का अधिकार होता है। सबसे पहले जानने का प्रयास करते हैं कि महान्यायवादी का अर्थ क्या बनता है। बच्चों, एग्जाम के अंदर काफी, अ, 2023 की बात करूं मैं तो बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं। महान्यायवादी एक संवैधानिक पद होता है और संविधान के आर्टिकल नंबर 76 में इस पद का जिक्र है। इनकी चाहे नियुक्ति करनी हो, इनको शपथ दिलानी हो, या इनको पद से हटाना हो, या फिर अगर महान्यायवादी अपना त्यागपत्र सौंपना चाहे तो सभी बातों के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं भारत देश के पी फोर प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति। दूसरा, महान्यायवादी होते कौन है? भारत सरकार के प्रथम विधि अधिकारी या फिर आप इनको प्रथम वकील भी कह सकते हैं। अगली बात, महान्यायवादी का जो पद है दोस्तों ये अपने ब्रिटेन से अपना रखा है और ये तो आपके प्रथम विधि अधिकारी होते हैं। वैसे ही अगर आप सेकंड की बात करते हैं तो उनका नाम होता है दोस्तों सोलिसिटर जनरल। अब ये भी एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। पूछे आपसे भारतीय सरकार के दूसरे विधि अधिकारी कौन होते हैं तो उनका नाम है सोलिसिटर जनरल। वर्तमान में बच्चों तुषार मेहता है और इनके कार्यकाल को हाल ही में बढ़ाया गया था, इस कारण से ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट बन जाता है। अगली बात, महान्यायवादी जैसे केंद्र सरकार के वकील होते हैं वैसे ही राज्य सरकार के अंदर जो वकील है बच्चों उसको महाधिवक्ता कहा जाता है, एडवोकेट जनरल महाधिवक्ता कहा जाता है। ये भी आपको यहां से पॉइंट याद कर लेना है। जैसे महान्यायवादी के पद का जिक्र आर्टिकल नंबर 76 में है, वैसे ही महाधिवक्ता का जिक्र आर्टिकल नंबर 165 में हमें देखने को मिलता है। अगर आप ऑप्शन पे आए तो वह भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है, बिल्कुल सही बात है। उसे भारत के समस्त न्यायालयों में सरकार का पक्ष प्रस्तुत करने का अधिकार होता है, यह बिल्कुल सही बात है। वह संसद में अथवा संसद की किसी भी बैठक में भाग ले सकता है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन जो ऑप्शन नंबर डी है बच्चों, उसे संसद की कार्रवाई में भाग लेते समय मतदान का अधिकार होता है, ये बिल्कुल यहां पर गलत लिखा है।
महान्यायवादी होता है, वो संसद के किसी भी सदन में, अर्थात लोकसभा में या फिर राज्यसभा में बैठकों में भाग ले सकता है, बैठकों को संबोधित कर सकता है, बैठकों के अंदर अगर बात करें आप सलाह वगैरह दे सकता है बच्चों, लेकिन मतदान का अधिकार उनके पास में नहीं होता है, क्योंकि महान्यायवादी जो है वो संसद के किसी भी हाउस का मेंबर यानी कि सदस्य नहीं होता है। तो आपसे नहीं पूछा है तो option number D is the right answer. D बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आगे पूछा है कोई विधेयक धन विधेयक है या फिर नहीं है, इसका फैसला कौन करता है? क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रपति करते हैं, लोकसभा अध्यक्ष करते हैं, वित्त सचिव करते हैं या फिर वित्त मंत्री करते हैं। दोस्तों धन विधेयक की बात करते हैं, मनी बिल काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन बार बार यहाँ से पूछता है। धन विधेयक इसको आप शॉर्ट फॉर्म में एम बी लिखेंगे, मतलब कि मनी बिल लिखेंगे। मनी बिल की अगर आप प्रक्रिया की बात करें बच्चों, संविधान के आर्टिकल नंबर 109 में मनी बिल के प्रोसेस की बातें लिख रखी है। मनी बिल हमेशा और हमेशा सबसे पहले सर्वप्रथम राष्ट्रपति की सिफारिश रिकमेंडेशन के बाद में लोकसभा के अंदर पेश किया जाता है और लोकसभा के अंदर पास होने के बाद में ये बिल आपका जाता है राज्यसभा में। राज्यसभा के पास में मनी बिल को लेकर मात्र चौदह दिन का समय होता है पास करने के लिए। राज्यसभा धन विधेयक को अगर चौदह दिन में पास कर देती है, ओके रिपोर्ट है, अदरवाइज लोकसभा राज्यसभा से मनी बिल ऑटोमेटिकली पास मान लिया जाता है। ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, आपको याद करना है यहाँ से। उसके बाद में बच्चों मनी बिल को राष्ट्रपति पुनः विचार के लिए दोबारा से संसद में नहीं लौटा सकता है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है। आर्टिकल नंबर 110 की बात करें, इसमें मनी बिल की डेफिनेशन यानी कि परिभाषा के बारे में लिखा हुआ है। और सिंपल सी बात यह है कि आपसे पूछा है मनी बिल है या फिर नहीं है, इसका फैसला कौन करेगा। तो मैंने आपसे पहले ही बताया कि राष्ट्रपति की सिफारिश के आधार पर मनी बिल को सबसे पहले लोकसभा के अंदर पेश किया जाता है और लोकसभा के अंदर जो मेन व्यक्ति होता है उसको बोलते हैं आप लोकसभा का अध्यक्ष। इन्हीं के पास पावर होती है कि कोई बिल मनी बिल है या फिर नहीं है। मुख्य न्यायाधीश की अनुपस्थिति में, अब्सेंस में राष्ट्रपति किसके समक्ष शपथ लेता है? अब राष्ट्रपति के शपथ की बात संविधान के आर्टिकल नंबर 60 यानी कि 60 में मेंशन है। 60 में राष्ट्रपति की शपथ यानी कि ओथ के बारे में लिखा है और ईश्वर की शपथ लेते हैं। संविधान की तीसरी अनुसूची भी शपथ की बात करती है, लेकिन भारत देश के राष्ट्रपति तीसरी अनुसूची के अकॉर्डिंग शपथ ग्रहण नहीं करते हैं। यही बहुत बात आपको यहाँ से याद कर लेनी है। उसके अलावा बच्चों राष्ट्रपति को शपथ दिलाते हैं सीजेआई, लेकिन आपसे पूछा है कि अगर सीजेआई एब्सेंट है, अनुपस्थित है, तो उस कंडीशन में इनको शपथ कौन दिलाएगा? फिर बच्चों रिस्पॉन्सिबल होता है सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट का जो सेकंड नंबर का या फिर जो सुप्रीम अध्यक्ष सेकंड नंबर का जो आपका जज होता है वो शपथ दिलाएगा। तो ऑप्शन नंबर अगर आप डी देखते हैं, सर्वोच्च न्यायालय का वरिष्ठ न्यायाधीश जो होता है बच्चों वो इनको शपथ दिला देगा। यानी कि सुप्रीम कोर्ट की बात करें, इसमें कुल मिला के चौंतीस जज होते हैं। चौंतीस में से बच्चों एक जो मुख्य होता है उसको आप सीजेआई बोलते हैं और बाकी जो आपके तैंतीस बचते हैं उनको हम अन्य जज बोलते हैं, अन्य जज बोलते हैं। तो सबसे पहले बारी आती है सुप्रीम कोर्ट के मुख्य जज की, जिसको हम सीजेआई कह रहे हैं। अगर ये उपस्थित नहीं है तो इनके स्थान पर फिर इन तैंतीस में से जो सबसे वरिष्ठ होगा वो राष्ट्रपति को शपथ दिला देगा। कमेंट में आपको बताना बच्चों कि सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं उनकी क्वालिफिकेशन क्या है, योग्यता क्या है, कौन व्यक्ति है जो कि सुप्रीम कोर्ट में जज बन सकता है, ये आपको कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि राष्ट्रपति द्वारा किसी विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटाया जाता है तो फिर वह किस वीटो का प्रयोग करता है, आपसे पूछा है। संविधान के आर्टिकल 111 में वीटो पावर का जिक्र है और इसमें लिखा है कि जो बिल होते हैं उनके ऊपर राष्ट्रपति अपना एसेंट देते हैं, अनुमति देते हैं, इसके बारे में यहाँ पर मेंशन है। राष्ट्रपति इसी आर्टिकल के तहत वीटो पावर्स का प्रयोग करता है और इनके पास में कुल मिला के तीन तरह की वीटो होती है। जैसे एक वीटो होती है बच्चों एब्सोल्यूट वीटो, जिसे अंत्यांतिक वीटो कहते हैं। दूसरी वीटो होती है बच्चों सस्पेंसिव वीटो, सस्पेंसिव वीटो जिसे निलंबनकारी वीटो कहते हैं, और तीसरी होती है पॉकेट वीटो जिसे जेबी जेबी वीटो कहते हैं। तो आपसे पूछा है कि राष्ट्रपति किसी बिल को, विधेयक को पुनः विचार के लिए वापस लौटाता है तो इसे कौन से वीटो कहा जाता है बच्चों? तो इसे कहा जाता है सस्पेंसिव वीटो, सस्पेंसिव वीटो अर्थात निलंबनकारी वीटो कहा जाता है। और अगर यहाँ पर लिखा होता कि अगर राष्ट्रपति बिल को पास करने से मना करता है तो राष्ट्रपति ने अगर बिल को पास करने से मना कर दिया, नो कह दिया, तो फिर उसने एब्सोल्यूट वीटो यानी कि अंत्यांतिक उत्तर बनता हमारा। और अगर पॉकेट की बात आती है बच्चों, तो पॉकेट का मतलब ये बनता है कि राष्ट्रपति ने बिल को रीड करके उसको अपने अनिश्चित काल के लिए पॉकेट में रख लिया, जेब के अंदर रख लिया, तो उसे आप जेबी वीटो बोलते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाता। लेकिन पुनर्विचार के बारे में पूछा है तो पुनर्विचार के संबंध में आंसर क्या रहेगा आपका, सस्पेंसिव वीटो हो जाएगा, यानी कि B is the right answer. Example की बात करें बच्चों तो एब्सोल्यूट वीटो का प्रयोग डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने पेप्सो बिल को लेकर किया था। सस्पेंसिव पुनर्विचार की बात करें डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने 2005 में ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के बिल को लेकर किया था, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट। और पॉकेट की बात करें बच्चों तो 1986 ने ज्ञानी जैल सिंह भारत देश के राष्ट्रपति थे, इन्होंने post amendment, post office amendment bill को लेकर ये संशोधन किया था, यानी कि पॉकेट वीटो शक्ति का प्रयोग किया था। आज का अंतिम क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति जो होते हैं तो एकमात्र मामले में वीटो शक्ति का प्रयोग किया था, वह कौन सा है? अभी अभी आपने पढ़ा बच्चों, वीटो शक्ति का प्रयोग जो है वो भारत के राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह ने किया था, ज्ञानी जैल सिंह ने किया था। और ज्ञानी जैल सिंह की बात करें बच्चों तो 1986 की बात है, डाक का संशोधन बिल लेके आई थी राजीव गांधी की सरकार, तब उस बिल को लेकर जो राष्ट्रपति साहब है जब उनके पास में साइन के लिए गया तो उन्होंने इसके ऊपर अपनी वीटो शक्ति का प्रयोग किया। भारतीय डाक संशोधन अधिनियम, C is the right answer. Giani Zail Singh राष्ट्रपति बनने से पहले भारत सरकार के केंद्र में गृह मंत्री थे, ये भी आपको याद करना है। और ज्ञानी जैल सिंह थे भारत के प्रथम सिख, प्रथम सिख राष्ट्रपति, तो कुछ महत्वपूर्ण आपने क्वेश्चन किया आपने, काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए भी, आपको सारी बातें समझ में आई होगी। बच्चों इसी तरीके से आप कंटिन्यू सीरीज को जारी रखेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, राम राम।